हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. ये हमारे डीएसए सीरीज का lecture नंबर फोर है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं operators के बारे में। ऑपरेटर तो पहले ही पढ़ लिए थे, हम बात करेंगे Bitwise ऑपरेटर के बारे में। मैंने आपको कहा था कि जो चीज़ जब नीडेड होगी आपको तब पढ़ाई जाएगी, तो Bitwise ऑपरेटर आज पढ़ने वाले हैं। For loop पढ़ेंगे, वाइल लूप ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर लिया, अठारह से ऊपर पैटर्न खुद इंप्लीमेंट करके देख लिए। अब For loop की बारी है। बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। अब तक हमने किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाकर क्वेश्चन सॉल्व नहीं किए हैं, तो इस वीडियो में हम लीट कोड में जाके ईजी और मीडियम लेवल के बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो सीखने को बहुत कुछ है इस वीडियो में, बने रहे और शुरू करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं operators के साथ। हम बोल रहे हैं कि Bitwise ऑपरेटर, यार Bitwise ऑपरेटर बहुत आसान चीज़ है। पहले हम सिंपल चार चीज़ों के बारे में जान लेते हैं यार, एंड, और, नॉट, जॉर। एंड कैसा दिखता है? ऐसा और ऐसा, नॉट, टिल्डा, जॉर, ये वाला साइन। डन है। अब समझते हैं इन चीज़ों के बारे में कि चीज़ें हैं क्या। मैंने अगर बात करी एंड के बारे में, तो ये क्या होता है कि ये जितने भी ऑपरेटर हैं, पहली चीज़ ये बिट लेवल पर काम करेंगे, ठीक है, नंबर लेवल पर काम नहीं, बिट लेवल पर काम करेंगे। जैसे हमने सीखा था कि यार ये वाला जो ऑपरेटर होता है इसमें क्या होता है, इसके दोनों तरफ जो भी कंडीशन है वो दोनों वन होगी तो ये पूरा वन रिटर्न कर देगा, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर बात करते हैं, ये वाला एंड क्या करेगा, ये बिट लेवल पर काम करेगा यार। जैसे ए is equal to है और b is equal to three है, और मैं बोलूँ ए एंड बी, तो क्या करेगा, टू क्या होता है वन ज़ीरो, थ्री क्या होता है वन वन, बाइनरी फॉर्म में, तो क्या होगा वन ज़ीरो ज़ीरो और one one one, one zero क्या होता है टू, तो मेरा आउटपुट क्या आ गया टू आ गया, ठीक है। अब समझते हैं एक बार इसका टेबल बना के। अगर मान लेते हैं मेरे पास दो बिट है, एक एक्स है एक वाई है, और मेरा आउटपुट जो है वो जेड है, ये मेरा इनपुट है और ये मेरा आउटपुट है। अगर ये ज़ीरो ज़ीरो है, ज़ीरो वन है, वन ज़ीरो है, वन वन है, तो एंड के केस में वन सिर्फ तभी आता है जब दोनों बिट वन हो। तो ये और ये वन हो गया, इसमें तो ये ज़ीरो है तो ज़ीरो आ गया, इसमें ये ज़ीरो है ज़ीरो आ गया, ये ज़ीरो, दोनों ज़ीरो है ज़ीरो आ गया। तो एंड का आउटपुट इस तरीके का रहता है। आउटपुट में वन आने के लिए दोनों ही बिट्स वन होनी चाहिए। एक और एग्जांपल देते हैं आपको, जैसे कि मान लेते हैं A is equal to five है और B is equal to seven है, तो फाइव कैसा होता है वन ज़ीरो वन, सेवन कैसा होता है वन वन वन, आंसर क्या आ गया one one one, one zero zero और वन वन वन, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया फाइव। तो इस तरीके से हमारा एंड ऑपरेटर काम करता है। अब बात करते हैं और ऑपरेटर के बारे में। सब कुछ प्रैक्टिस करके देखेंगे अभी, उसकी टेंशन नहीं लेनी।
This video is sponsored by Crayo, the world's leading project driven platform. अगर हम टारगेट कर रहे हैं कि यार एक अच्छी जॉब हमें चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स और डीएसए पर काम तो हम इस सीरीज में कर ही रहे हैं, साथ ही साथ अगर हमें डेवलपमेंट में तगड़ा होना है तो Crayo is the place for you. Crayo में आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स मिल जाएंगे, जैसे कि full stack program, बैक एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम, और प्रोग्राम का ग्रेड इस लेवल का है कि आप जो प्रोजेक्ट डेवलप करने वाले हैं उनके अंदर वो इंटर्नशिप लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें प्रैक्टिकली आप करने वाले हो। हर प्रोग्राम के एंड में आपका इतने प्रोजेक्ट होंगे कि आपका रिज्यूमे बहुत तगड़ा हो जाएगा। इतना ही नहीं, यहाँ पर एक फेलोशिप प्रोग्राम भी है जिसमें आपको प्लेसमेंट की गारंटी दी जाती है कि एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में आपकी प्लेसमेंट करवा दी जाएगी। जितने प्रोग्राम है सारे सारे वन वीक फ्री ट्रायल के साथ आते हैं और अश्योर्ड स्कॉलरशिप भी मिलेंगी। तो एक लिंक आपको यहाँ पर शो रहा होगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां पर जाकर आप मैक्सिमम डिस्काउंट जो अवेलेबल है वो अवेल कर सकते हैं। एक कूपन कोड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इसको यूज करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट फिर से ले सकते हैं और ये हर प्रोग्राम पे अप्लाई करता है। धन्यवाद।
और ऑपरेटर जो कि बेसिकली पाइप का सिंबल होता है, ठीक है, पाइप का। आप अपने कीबोर्ड पे देखेंगे राइट साइड में एंटर के ऊपर दिख जाएगा आपको, मैक में तो एंटर के ऊपर ही होता है। डन है। अब हमने क्या बोला, इसमें क्या होगा, मान लेते हैं हमारे पास एक्स है और वाई है और जेड है, तो और के केस में कोई भी एक वन हो जाए तो बन जाएगी बात। Zero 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 one one zero one one, यहाँ पे कोई भी वन नहीं है, जीरो आ गया। यहाँ पे ये वन है, वन आ गया, ये वन है, ये यहाँ पे दोनों वन है, ये आ गया। तो और में कोई भी एक वन हो, कोई भी एक बिट वन हो तो चल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए A is equal to B is equal to four, तो टू कैसा होता है वन जीरो और फोर कैसा होता है वन डबल जीरो, तो आंसर क्या आ गया जीरो वन वन, ये क्या होता है सिक्स। डन है, और समझ आ चुका हमको अब तक। एक और एग्जाम्पल लेना है, एक और ले लेते हैं। A is equals to three and B is equals to six. Three कैसा होता है वन वन, सिक्स कैसा होता है one double zero, one one one, answer आ गया सेवन। समझ गए भैया? नॉट समझा दो यार, ये बहुत कंफ्यूजिंग है, समझ ही नहीं आ रहा बिल्कुल। ठीक है, ये समझा देते हैं। इसमें आप टिल्डा साइन का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसका टेबल बनाएं, जीरो का वन कर देगा, वन का जीरो कर देगा, सिंपल। बिट को बस इन्वर्ट कर देगा ये, और कुछ नहीं करना होता, ठीक है। एक चीज़ करें, ए इज इक्वल टू हम टू कर लेते हैं, ठीक है। टू कैसा होता है वन जीरो, बट हमें तो पता है कि यार इंटीजर जो होता है वो चार बाइट का होता है, यानी कि बत्तीस बिट का होता है, तो यानी स्टार्टिंग में बहुत सारे जीरो लगे होंगे। डन है। हमने इसका कर दिया नॉट, हमने बोल दिया not of A. Not of A क्या करेगा, सारे बिट को इन्वर्ट कर देगा। अब ये बहुत सारे वन हो गए और एंड में इसका क्या बन गया, वन जीरो की जगह जीरो वन बन गया। ये हो गया मेरा नॉट ऑफ ए। अब अगर मैं इसको प्रिंट कराऊं, बोलूँ कि यार इसको प्रिंट करियो, तब क्या आएगा, हमें क्या दिख रहा है, सबसे पहली बिट जो है वो वन है, यानी कि नेगेटिव नंबर है कोई, तो यानी कि कोई नेगेटिव नंबर प्रिंट होने वाला है। फिर हमें क्या करना होता है, इसको प्रिंट कराने के लिए इसका टूज कॉम्प्लीमेंट लेना होता है। तो टूज कॉम्प्लीमेंट के लिए पहले वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे, जो कि आ जाएगा zero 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 zero, और लास्ट में ये हो गया वन जीरो। उसके बाद टूज कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, टूज में क्या होता है, वंस कॉम्प्लीमेंट में एक ऐड कर देते हैं, तो ये आ गया वन, ये आ गया वन, बाकी सब जीरो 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 जीरो, और वन वन क्या होता है थ्री। तो हमारा आंसर क्या आ गया, नेगेटिव थ्री। इसका मतलब a is equal to two है अगर अगर मैं नॉट ऑफ ए करूँ तो वो नेगेटिव थ्री आना चाहिए। समझ में आया भैया, थोड़ा था पर है मज़ेदार चीज़, सिंपल चीज़ है। नेगेटिव नंबर को हमेशा प्रिंट कराने के लिए उसका टूज कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं। ये हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी पुराने lectures के अंदर, ठीक है, कुछ नई चीज़ नहीं है हमारे लिए। ये टूज कॉम्प्लीमेंट कैसे निकलता है, पहले वंस कॉम्प्लीमेंट निकालो और उसमें वन प्लस कर दो, हो गया। लास्ट के बारे में डिस्कस करते हैं जो है ज़ॉर। इसका चार्ट बनाएं, हमने बोला X Y Z zero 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 one one zero one one. XOR बोलता है कि यार दोनों वन मत करना, ठीक है, दोनों वन में मैं आउटपुट नहीं दे पाऊंगा, कोई एक वन होगा तो चलेगा। इसमें एक वन था, इसने वन दे दिया, इसमें भी एक वन था, दूसरा जीरो था, वन दे, इसमें दो वन आ गया, इसने जीरो बोल दिया, इसमें दो जीरो है तो जीरो ही आ गया। तो ये इसका आउटपुट होता है। क्या दोनों में से कोई एक वन होना चाहिए, दोनों वन मत देना बस, जीरो तो खैर जीरो ही रहेंगे, दोनों में से कोई एक वन दोगे इनपुट में तो, तो भाई मैं तुम्हें आउटपुट में वन दे दूंगा। तो ये मेरा ज़ॉर ऑपरेटर है। अच्छा भैया एग्जाम्पल के लिए समझाओ एक बार, A is equal to two, B is equal to four, ऐसा करो ए और बी का ज़ॉर कर दो, टू क्या होता है वन जीरो, फोर क्या होता है वन डबल जीरो, मेरा आंसर क्या आ गया जीरो वन वन, है ना भैया। A is equal to five, B is equal to seven, five क्या होता है वन जीरो वन, सेवन क्या होता है वन वन वन, आंसर क्या आ गया जीरो वन जीरो यानी कि टू, और यहाँ पे क्या था सिक्स। ठीक है, समझ में आ गई ये चीज़, तो हमें ज़ॉर भी समझ में आ गया। भैया एक बार ना इंप्लीमेंट करो तब मज़ा आएगा, अभी हवा हवा में लग रहा है सब कुछ। ठीक है, तो हमें चार चीज़ें इंप्लीमेंट करनी है, एंड और नॉट ज़ॉर। चलो हमने आपको पहले से बोला कि int a is equals to four और मैंने बोला int b is equal to six. चलो इन दो नंबर पे हम गेम खेलेंगे आगे। पहले हमने बोला C out A and B, ठीक है, यहाँ पे मैं अच्छे से थोड़ा अच्छे से बना के लिखता हूँ, ए एंड बी, डन है। ऐसे मैं बाकी सारे भी कर दूंगा। यहाँ मैंने बोला ए और बी, ए, यहाँ पर मैंने लिख दिया नॉट ऑफ ए, यहाँ मैं लिख दिया ए ज़ॉर, यहाँ भी लगाया और, डन है। तो अब हम इसको रन करने वाले हैं, ब्रैकेट्स हमने लगा दिए, रन कर दिया, तो ए एंड बी फोर आ रहा है। देखते हैं कैसे आया। हमने बोला A is equal to four है और B is equal to six है। फोर क्या होता है वन डबल जीरो, सिक्स क्या होता है वन वन जीरो। एंड करूँगा तो जीरो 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 होता है, जीरो वन भी जीरो होता है और वन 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 होता है, जो कि चार आ गया। तो एंड तो मेरा बिल्कुल सही आ रहा है, ठीक है। और करते हैं one double zero one one zero, zero zero का जीरो, जीरो वन का वन, वन वन का वन, जो कि सिक्स है।
और यहाँ पे मेरा आंसर में सिक्स आ रहा है। बहुत सही, ये भी सही चल रहा है। ठीक है, तो ए की वैल्यू हमने दी हुई है फोर, हमें निकाला नॉट ऑफ ए। फोर मतलब होता है वन डबल जीरो। अब वन डबल जीरो ऐसा तो होगा नहीं, असलियत में इसमें बहुत सारे जीरो स्टार्टिंग में लगे होंगे और फिर वन डबल जीरो लिखा होगा। नॉट ऑफ ए क्या करेगा, जीरो उसको वन बना देगा और इसको वन को जीरो बनाएगा और फिर ये वन वन हो गया, तो ये कुछ ऐसा बन गया। अब जब मैं इसको प्रिंट कराने जाऊंगा तो मुझे क्या दिखा, पहली बिट जो है वो वन है, यानी नेगेटिव नंबर है। हम पढ़ चुके हैं इस बारे में ऑलरेडी पहले। तो हम इसका अब टूज कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। अब टूज कॉम्प्लीमेंट के लिए पहले हमें वंस कॉम्प्लीमेंट निकालना पड़ेगा। वंस कैसे निकालते हैं, जीरो उसका वन कर दो, वन का जीरो कर दो, तो zero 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 और एंड में वन डबल जीरो। ठीक है, अब टूज निकालते हैं, तो इसमें बस वन ऐड कर दो, तो आपका आंसर क्या आ गया, zero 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 one zero one. One zero one क्या होता है, फाइव होता है। तो आपका आंसर क्या आ गया, नेगेटिव फाइव। यहाँ से नेगेटिव और यहाँ से फाइव, आंसर आपका नेगेटिव फाइव दिख रहा है आपको, बिल्कुल सही चल रहा है। हमने बोला था ए is equal to four यानी कि one double zero, B is equal to six यानी कि वन वन जीरो। हमने बोला ए और बी कर दो, उसके लिए जहाँ भी सिंगल वन होगा वन आ जाएगा, बाकी हर जगह जीरो आएगा। जीरो जीरो का जीरो आ गया, जीरो वन का वन आ गया और वन वन का जीरो आ गया। ये क्या होता है, टू होता है। क्या हमारा आंसर टू है? जी हाँ, हमारा आंसर बिल्कुल टू है, सही चल रहा है। आगे चल सकते हैं हम। अब हम आपसे बात करेंगे लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर के बारे में और राइट शिफ्ट के बारे में। डन है। सबसे पहले लेफ्ट शिफ्ट समझते हैं। मान लेते हैं हमारे पास कोई नंबर है फाइव, तो ये क्या करता है, इस टाइप से हम इसको लिखते हैं। इसका क्या मतलब है कि यार फाइव को ना एक बार लेफ्ट शिफ्ट कर दो, फाइव को एक बार लेफ्ट शिफ्ट कर दो। फाइव क्या होता है, बहुत सारे जीरोस और फिर वन जीरो वन, इसको लेफ्ट शिफ्ट कर दो, मतलब कि हर एक बिट को आगे बढ़ा दो। तो क्या हुआ, zero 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 और ये वन जीरो वन जीरो, ये क्या बन गया, टेन। समझ आई ये चीज़? अगर हम बोलते हैं थ्री को ना दो बार लेफ्ट शिफ्ट कर दो, तो इस तरीके से लिखते हैं थ्री को दो बार लेफ्ट शिफ्ट कर दो, तो कैसे होता, थ्री कैसे लिखते हैं, zero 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 one one, इसको हमने दो बार आगे बढ़ाना है, यानी हर बिट को दो आगे लेके जाना है। हमने लिखा zero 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 one one double zero. समझ में आ गई ये चीज़ हमको? तो इसका मतलब क्या हुआ, बारह। समझ आ गई? तो हमें क्या दिख रहा है, एक तरीके से दिख, क्या दिख रहा है कि जब भी हम लेफ्ट शिफ्ट मारते हैं तो दो से मल्टीप्लाई हो रहा है। क्या ये हर बार होगा? नहीं। क्या हम बोल सकते हो कि मेजॉरिटी केसेस में ऐसा होता है, पर हर केस में ऐसा नहीं होता। क्यों, समझाते हैं। छोटे नंबर केस में हाँ, हर बार आप टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, पर क्या बड़े नंबर केस में चलेगा?
अब मान लेते हैं कोई ऐसा बड़ा नंबर है, यहाँ पर एक सेट बिट है, वन को हम सेट बिट बोलते हैं यार, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके का मान लो कोई नंबर है, आपने बोला लेफ्ट शिफ्ट कर दो वन से, पॉजिटिव नंबर था ये, जब इसको लेफ्ट शिफ्ट कर दोगे वन से तो ये वन वाली बिट जो है यहाँ पे आ जाएगी, हो जाएगा one zero one zero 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 one zero zero, इस तरीके से। अब ये नंबर क्या दर्शा रहा है, पहले बिट वन है जो कि एक नेगेटिव नंबर दर्शा रही है, हो तो गलत हो गया। तो जब कोई बड़ा नंबर आप लेफ्ट शिफ्ट करोगे तो वो नेगेटिव नंबर बन जाएगा। यहाँ पर हमने बहुत तगड़ी गलती कर दी है, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि लेफ्ट शिफ्ट हम मेजर छोटे छोटे नंबर को करेंगे तो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, बट कुछ केसेस के अंदर वो एक नेगेटिव नंबर क्रिएट कर देता है। ये आपका लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर है, इस चीज़ को हम समझ चुके हैं। अब आते हैं राइट शिफ्ट के बारे में। सिंपल है, मैंने बोला फिफ्टीन राइट शिफ्ट वन, फिफ्टीन को एक बार राइट शिफ्ट कर दे, ठीक है। मैंने बोला five right shift two, five कैसा होता है, zero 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 one zero one. इसको मैंने बोला दो आगे ले जा भाई, इसको दो आगे ले जा, इसको दो आगे ले जा, तो सबसे आगे आपकी ये वाली बिट आ जाएगी। तो आंसर क्या हो गया, zero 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 one, ये मेरा आंसर हो गया, जो कि क्या दर्शा रहा है, वन दर्शा रहा है। मुझे क्या दिख रहा है कि पहले फाइव को एक बार डिवाइड किया टू से, दो आ गया, फिर टू को टू से डिवाइड किया। इसका मतलब अगर मैं किसी भी नंबर को एक बार करूँगा तो यानी वो उससे डिवाइड हो गया, अगर किसी भी नंबर को दो बार करूँगा यानी वो उससे दो बार डिवाइड हो गया। हमें ये बात समझ में आ गई। तो लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट का हमें एक एग्जैक्ट तो नहीं, एक मेजर लॉजिक समझ आ चुका है, ठीक है। एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है, लेफ्ट शिफ्ट हम कर रहे हैं या राइट शिफ्ट हम कर रहे हैं कोई भी पॉजिटिव नंबर को, तो पैडिंग हमेशा ज़ीरो से होती है। पैडिंग विद ज़ीरो, क्या मतलब है पैडिंग विद ज़ीरो? जैसे मैं यहाँ पर जब इसको आगे लेके जा रहा हूँ तो जो दो नए नंबर यहाँ पर आएंगे वो ज़ीरो होंगे, ठीक है। सेम ऐसे ही जब मैं लेफ्ट शिफ्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने एक बार लेफ्ट शिफ्ट किया था ना, तो जो एक नया नंबर यहाँ पर ऐड होगा वो एक ज़ीरो होगा। तो पैडिंग हमेशा ज़ीरो से होती है पॉजिटिव नंबर्स के अंदर, लेफ्ट एंड राइट शिफ्ट के केस में। बट जब मैं नेगेटिव नंबर की बात करता हूँ तो गेम थोड़ी अलग है। नेगेटिव नंबर में पैडिंग जो होती है वो कंपाइलर डिपेंडेंट होती है। मुझे नहीं पता भाई क्या करेगा, मेरा कंपाइलर है, जीरो भी कर सकता है, वन भी कर सकता है, उसकी मर्जी है भाई, क्या करेगा करके देख सकते हैं, पर पता नहीं भाई क्या करेगा, डिपेंडेंट है उसके ऊपर। हमें लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट का मतलब समझ में आ गया। अगर मान लो मुझे दो एग्जाम्पल ट्राई करने हैं अभी, मैं बोलूँगा यार सेवनटीन राइट शिफ्ट कर दो एक बार, कायदे से आंसर इसका क्या आना चाहिए, आठ। मैंने बोला कि सेवनटीन राइट शिफ्ट कर दो दो बार, कायदे से आंसर आना चाहिए चार, ठीक है। अब मैंने बोला नाइनटीन लेफ्ट शिफ्ट कर दो एक बार, कायदे से आंसर आना चाहिए कितना, thirty eight. Twenty one left shift कर दो दो बार, क्या आंसर आना चाहिए इसका, एटी फोर ठीक है? तो ये चार एक बार ट्राई करके देखते हैं कि सही चल रहा है या नहीं। मैंने बोला सी आउट करो seventeen right shift one endl मैंने बोला सी आउट करो सेवनटीन राइट शिफ्ट टू मैंने बोला नाइनटीन को वन बार, मैंने बोला नाइनटीन को दो बार। अब इसको प्रिंट करा दो। एट आया, फोर आया, थर्टी एट आया, सेवेंटी सिक्स आया। ओके ओके, यहाँ पर इसका मतलब हमने मैथ गलत लगा दी है। <laughs> तो एट्टी फोर नहीं आना है। एट्टी फोर क्यों नहीं आना है, इसी को समझते हैं। ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई किया, फोर्टी टू, ठीक है, फिर फोर्टी टू को टू से मल्टीप्लाई किया, एट्टी फोर तो आना चाहिए यार, क्या कर रहा है, क्या कर दिया हमने, हमने नाइनटीन लिख दिया वहाँ पे यार, मैथ सही थी हमारी। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे ट्वेंटी वन लिखना था यार, हमने ट्वेंटी वन नहीं लिखा, ट्वेंटी वन लिखते हैं, एट्टी फोर आ गया, हमारी मैथ सही थी, सही थी, सही थी। तो इन शॉर्ट सब कुछ सही चल रहा है, हमने लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट भी समझ लिया है, और हमें वो स्पेशल केस भी पता लग गया कि बड़े नंबर के केस में अगर मैं लेफ्ट शिफ्ट मार दूँ तो नेगेटिव नंबर बना देगा। डन है, तो ये चीज़ हमें समझ में आ चुकी है। अब आपके लिए कुछ चीज़ें आसान कर रहे हैं यार, जैसे हमने वाइल लूप जब पढ़ा तो वहाँ पे एक चीज़ थी जो बार बार रिपीट कर रही थी, वो क्या थी कि हमने यहाँ पे कंडीशन लिखी आई लेस देन एन, हम बार बार यहाँ I equal to I plus one लिख रहे थे, बार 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 इस चीज़ को यूज़ कर, कोई तरीका है इसको छोटा करने का, मतलब बार बार कौन लिखेगा भैया, तो इसको छोटा करना बहुत आसान है यार। आपको दो ऑपरेटर मैं बताने वाला हूँ, एक इंक्रीमेंट एक डिक्रीमेंट ऑपरेटर, डन है, और उससे आपको चीज़ें बहुत आसान लगने लग जाएगी। मैं इस I equal to I plus one को आई प्लस प्लस भी लिख सकता हूँ। मैंने लिखा आई प्लस प्लस और प्लस वन हो गया, मैं इसको प्लस प्लस आई भी लिख सकता हूँ, ठीक है। एक और तरीका है जहाँ मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ I plus is equal to one. इस वाले को मैं बोलता हूँ पोस्ट इंक्रीमेंट, इस वाले को मैं बोलता हूँ प्री इंक्रीमेंट। सेम चीज़ आपके डिक्रीमेंट के साथ है, अगर मान लो I equal to I minus one लिखा है तो मैं इसको आई माइनस माइनस लिख सकता हूँ, या मैं इसको माइनस माइनस आई लिख सकता हूँ। इसको मैं बोलूँगा पोस्ट डिक्रीमेंट, इसको मैं बोलूँगा प्री डिक्रीमेंट, ठीक है। सेम इसको मैं I minus is equal to one लिख सकता हूँ। मान लो कि कोई नंबर है sum is equal to a sum plus B लिखा हमने, तो उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ sum plus is equal to B. समझ आ रही है थोड़ी बहुत चीज़ें ये आपकी यूटिलिटी के लिए। इनको एक बार डेप्थ में समझते हैं क्या चीज़ है। भैया पोस्ट इंक्रीमेंट का क्या मतलब है? पोस्ट इंक्रीमेंट, पोस्ट इंक्रीमेंट होता है आई प्लस प्लस।
इसका मतलब है कि अगर तू यूज़ कर रहा है ना आई की वैल्यू तो तू यूज़ कर ले, पर तेरे यूज़ करने के बाद मैं इसको बढ़ा दूंगा। अच्छा, क्या मतलब है इस बात का? देखो, अगर मैं लिखूं कि int i is equal to four, i की वैल्यू फोर है। अगर मैं लिखूं int a is equal to i plus plus, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, मैं आपसे पूछूंगा कि ए की वैल्यू बता दो क्या है और आई की वैल्यू बता दो क्या है। मैंने आप क्या बोला कि तू अगर मुझे यूज़ कर रहा है तो यूज़ कर ले, मैं उसके बाद इंक्रीमेंट कर दूंगा। इसका मतलब ए के अंदर आई की पुरानी वैल्यू स्टोर्ड होगी, यानी ए के अंदर फोर स्टोर है, और आई इस स्टेटमेंट के एग्जीक्यूट होने के बाद बढ़ चुका होगा, तो आई अब फाइव हो चुका। समझ आया? एक और बात समझने का ट्राई करते हैं। हमने बोला int i is equal to three, हमने बोला sum is equal to a plus i plus plus, और यहाँ पे ए की वैल्यू दो है, ठीक है। हमें पता है कि यार यूज़ अगर पोस्ट इंक्रीमेंट होगा तो यूज़ तो पुरानी वाली वैल्यू होने वाली है, तो यानी सम के अंदर क्या आएगा यार, ए की वैल्यू तो दो है और आई की पुरानी वैल्यू क्या है तीन, तो सम के अंदर आ गया पाँच। अब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो चुकी है, तो अब आई की वैल्यू नई वैल्यू क्या हो गई, तीन था पहले, प्लस प्लस हो गया चार। समझ आ गया भैया, पहले यूज़ कर लो पुरानी वैल्यू, और जब वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाए तो आई की वैल्यू बढ़ा दो, ठीक है। इस पे आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस बहुत आते हैं, जब आप प्लेसमेंट के राउंड में बैठोगे तो आपको दिखेंगे प्री इंक्रीमेंट पोस्ट इंक्रीमेंट वाले। अब हम बात करते हैं प्री इंक्रीमेंट की। नाम से ही पता लग रहा है कि पहले इंक्रीमेंट करो मेरा। कुछ ऐसे एम्प्लॉयज़ होते हैं जो काम नहीं करते, वो बोलते हैं पहले मेरा इंक्रीमेंट करो उसके बाद काम करूँगा। तो ये वही वाली चीज़ है। यहाँ पे क्या है, int i is equal to let's say eleven, हमने बोला int a is equal to plus plus i. इसका क्या मतलब है कि पहले मेरे को इंक्रीमेंट करो, उसके बाद बात की बातें देखी जाएंगी। तो क्या होगा, जब भी ये स्टेटमेंट आएगी तो पहले आई बढ़ेगा, सबसे पहले आई हो गया बारह, और उसके बाद वो बारह होके ए में स्टोर हो गया, तो ए भी हो गया बारह। सेम एग्जाम्पल अगर हम पुराने वाला देखें, सम वाला, जहाँ पे ए की वैल्यू दो है और आई की वैल्यू तीन है, sum is equal to a plus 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 i है, तो इस केस में क्या होगा, ए तो दो है, आई की वैल्यू पहले बढ़ानी पड़ेगी, चार छः हो गई, और आई की वैल्यू चार है। डन है, समझ आ गया, बहुत बढ़िया। ये आपका प्री इंक्रीमेंट और पोस्ट इंक्रीमेंट था। सेम केस डिक्रीमेंट वाले केस में होगा। आई माइनस माइनस का क्या मतलब है कि पहले मुझे यूज़ कर लो, जैसे मेरी वैल्यू अगर थ्री है तो जब मुझे यूज़ करोगे तीन हो जाएगा, बट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होने के बाद, जैसे मैंने बोला आई की वैल्यू तीन है और int a is equal to i minus minus, इसका मतलब क्या है, पहले मुझे यूज़ कर लो तो ए के अंदर तीन आ गया और उसके बाद आई की वैल्यू डिक्रीमेंट कर दो, I is equal to two आ गया। समझ गया भैया, बहुत आसान था। माइनस माइनस आई वाले में क्या होगा भैया, जैसे कि मैंने बोला int a is equal to minus minus i, तो ये बोला भाई पहले डिक्रीमेंट करो, पहले मुझे कम करो, बाद में बात होगी। तो सबसे पहले कम करा भाई, आई की वैल्यू मान लो थ्री थी तो सबसे पहले टू करा, और जब ये टू हो गया उसके बाद ए के अंदर स्टोर कर दिया।
आ गया, समझ आ गया, बहुत आसान था, डन है। तो अब जब हम लूप्स यूज़ करेंगे वहाँ पे हमें ऐसा कुछ लिखना हो I equal to I plus one, तो हम चुपचाप जाके आई प्लस प्लस कर देंगे, हमें पता है, अरे हमें सब आता है, है ना। तो ये चीज़ हम सीख चुके हैं यार, हमें pre increment, post increment, decrement वगैरह सब कुछ हम चैम्प हो चुके हैं अब, सही है। इस चीज़ को एक्सपेरिमेंट करने का ट्राई करते हैं, चलो आपके लिए एक बार। चलो int i is equal to seven, मैंने बोला C out plus plus I, C out I plus plus, C out I minus minus, C out minus minus I. Done है। सबसे पहले आई की वैल्यू सेवन दिख रही है, हमने बोला प्री इंक्रीमेंट, यानी कि क्या प्रिंट होगा हमारे हिसाब से, यहाँ के क्या प्रिंट होगा, प्लस प्लस आई में हमें पता है प्री में पहले इंक्रीमेंट करना पड़ता है, बाद में यूज़ होगा, तो यानी यहाँ पे आठ प्रिंट होगा, ठीक है। अब आई की वैल्यू आठ हो चुकी है, ये क्या कह रहा है कि पहले यूज़ कर लो बाद में बढ़ा लेना, तो जब यूज़ करेगा तो प्रिंट होगा आठ और आई की वैल्यू नौ हो चुकी होगी बाद में एग्जीक्यूट होने के बाद। अब यहाँ पे आए, यहाँ पे आई की वैल्यू नाइन स्टार्टिंग में, इसने मतलब पहले यूज़ कर लो बाद में डिक्रीमेंट कर देना, तो यूज़ जब करा तो नौ वैल्यू थी और डिक्रीमेंट करके आई की वैल्यू आठ हो गई, डन है। अब यहाँ पे आए, आई की वैल्यू आठ थी, इसने क्या बोला कि यार पहले मुझे कम करो उसके बाद बात होगी, तो इसने जब कम कर दिया तो प्रिंट हो गया सात और आई की वैल्यू भी सात ही है, ठीक है। तो आपका आंसर आना चाहिए eight eight nine seven. Try करते हैं, हिट करते हैं एक बार, डन है, एट एट नाइन सेवन सही चल रहा है। आप भी प्ले करो, थोड़ा मजाक करो इस वाले प्री और पोस्ट के साथ, क्योंकि बहुत प्यारी चीज़ है ये, एमसीक्यूज़ बहुत ज़्यादा आते हैं इसके, और हो सकता है आपसे कोई इंटरव्यू पूछ ले। बहुत छोटी सी चीज़ है, बहुत आसान चीज़ है, बट कभी कभी पूछ ली जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब मैं आपको पांच क्वेश्चंस देता हूँ एमसीक्यूज़, जिसमें आपको आउटपुट बताना है कमेंट सेक्शन के अंदर। हम चेक करेंगे किस किसने सही बताया, सही बताने वाले टॉप तीन बच्चों को उनको गिफ्ट दे दिए जाएंगे। डन है, आगे बढ़ते हैं। पांच क्वेश्चन, चलो। तो अब तक आपने पांच क्वेश्चंस देख लिए होंगे, डन है। अब आते हैं अगले टॉपिक पर जो कि है For Loop.
हमने वाइल लूप पढ़ लिया ना, वाइल लूप का काम समझ आ चुका है, कोई भी चीज़ बार बार करनी हो तो हमने लूप लगाए थे, लूपिंग करी थी, फ्लो चार्ट में देखा था। तो For loop अलग क्या करता है, काम ये वही करने वाला है जो हमने अब तक सीखा था, बट लिखते कैसे हैं वो समझते हैं एक बार, ठीक है। तो हम For loop लिखने वाले हैं एक एग्जाम्पल की सहायता से। एग्जाम्पल हमें क्या लिखना है, हम कोड करना चाहते हैं, काउंटिंग प्रिंट करना चाहते हैं वन से एन तक। सबसे पहले एन लेना पड़ेगा इनपुट में, int n c in n, input ले लिया यार, है ना, थोड़ा अच्छे तरीके से लेते हैं। हमने बोला c out enter the value of n, अच्छा लग रहा है, हमसे पूछा जाएगा उसके बाद हम एंटर करेंगे। अब क्या हुआ, अब मुझे प्रिंट करना है। हम मैंने लिखा printing printing count from one to n, done है। अब मुझे प्रिंट करना है। तो For loop कैसे लिखते हैं, हम लिखते हैं फोर, यहाँ पे हम लिखते हैं सबसे पहले आपका iterating variable i is equal to zero, यहाँ पे हम लिखते हैं condition i less than n, और यहाँ पे हम उसको इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर रहे होते हैं, अपडेट कर रहे होते हैं अपने वेरिएबल को, ठीक है, जो भी कंडीशन में यूज़ हुआ है। आई प्लस प्लस बताते हैं अभी आपको सब कुछ क्या है। यहाँ हमने प्रिंट कर दिया आई की वैल्यू। दोबारा ऊपर जाते हैं, इसको वन से स्टार्ट कर देते हैं, वन से प्रिंट करना चाहते हैं क्योंकि हम, और यहाँ लेस देन इक्वल टू कर देते हैं, ऐसा करो, ठीक है। तो ये मैंने कोड लिख दिया आपकी काउंटिंग प्रिंट कराने के लिए। मैंने बोला फाइव, इसने बोला one two three four five, सही चल रहा है। अब समझते हैं हुआ क्या, लिखते हैं एक बार। For loop होता है, तीन चीज़ें यहाँ पे, एक दो तीन। यहाँ पर आपका इनिशियलाइजेशन होता है, इनिशियलाइजेशन आपने जो भी वेरिएबल वगैरह बनाया है उसका इनिशियलाइजेशन जो है वो यहाँ पर होगा। सेकंड थिंग आपकी कंडीशन होती है, यहाँ मल्टीपल कंडीशंस भी हो सकती है, सिंगल कंडीशन भी हो सकती है, ठीक है। जैसे हमने देखा कि यहाँ पे i less than equal to n लिखा है, यहाँ पे int i is equal to zero लिखा हुआ। थर्ड आपका अपडेशन के लिए होता है, मैं यहाँ पे या तो इंक्रीमेंट कर रहा हूँ या डिक्रीमेंट कर रहा हूँ या मैं डिवाइड कर रहा हूँ, मल्टीप्लाई करा रहा हूँ, आपके बेसिकली वेरिएबल को मैं यहाँ पर अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है। अब सवाल ये है कि भैया इसमें क्या क्या मैंडेटरी है, क्या रखूँ और क्या ना रखूँ। क्या इनिशियलाइजेशन मैंडेटरी है यहाँ पे? मैंने बोला नहीं, हटा सकते हो, सिर्फ सेमीकॉलन रख देना। भैया क्या कंडीशंस लिखनी मैंडेटरी है? मैंने बोला नहीं, हटा सकते हो, सिर्फ सेमीकॉलन लिख देना। क्या आपने पूछा अपडेशन नेसेसरी है? मैंने बोला बिल्कुल भी नहीं, हटा सकते हो। तो क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, फोर सेमीकॉलन सेमीकॉलन, पर ये तो गंदा सा लग रहा है, चलेगा ये? चलेगा, देखें। चलो सबसे पहले इनिशियलाइज जो चीज़ हमने करी है यहाँ पे इसको हटा देते हैं, ऊपर डाल देते हैं इसको। चलो चला के देखें, आ गया। फिर क्या हुआ, मैंने एक कंडीशन लिखी हुई है, क्या मैं इसको हटा दूँ? इसको बाद में हटाएंगे, चलो एंड में हटाएंगे। मैंने आई प्लस प्लस लिखा है, इसको हटा दूँ, नीचे डाल देता हूँ। अब चला के देखता हूँ, अभी भी सही चल रहा है। अब एक कंडीशन लिखी है, मैं इसको हटा देता हूँ और इस कंडीशन ना अंदर लगा देता हूँ उनके ऊपर कि यार जब ना ये ऐसा हो कि जब ये कंडीशन फुलफिल हो रही हो आप ना, आप तब प्रिंट कर देना। डन है, इतनी चीज़ समझ में आ गई। हमने इस तरीके का For Loop लिख दिया, दो सेमी कोलन और कुछ भी नहीं है। रन करके देखें, हमने रन किया, बोला फाइव, अभी सही चल रहा है, one two three four five. ये क्या हुआ एकदम से, क्या हुआ मतलब खतरनाक सा। अच्छा समझने की कोशिश करते हैं इसको। इस फोर को ये नहीं पता कि कब रुकना है। जैसे हमने पहले लिखा था तो इसको यहाँ पर पता था कि यार यहाँ जब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तब रुकना है, पर अब तो ऐसी कोई कंडीशन नहीं लिखी यहाँ पे, ठीक है। तो ये चलता जाएगा चलता जाएगा। क्या मैं इसको किसी तरीके से रोक सकता हूँ ऐसे लिख कर? एक चीज़ आपके पास होती है, होती है ब्रेक, समझाते हैं आपको। अगर मैं बोलूँ कि अगर ये इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है तो प्रिंट कर दो, नहीं तो यानी एल्स ब्रेक कर दो। ब्रेक का क्या मतलब है? ब्रेक कीवर्ड जो है क्या करता है ये? ये करंट लूप से आपको बाहर ले आएगा। आप करंट लिख के उनसे लूप में, इस For Loop में, तो इससे आपको बाहर ले आएगा, आपको इस लाइन नंबर ट्वेंटी टू पर ले आएगा। चला के देखें, चलो क्लियर करते हैं इसको। पहले हमने बोला रन करो, हमने बोला फाइव के लिए कर दो, डन, चल गया। और बार बार वो प्रिंट भी नहीं हो रहे, अजीब से नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, वन के लिए चला सही है, टू के लिए चला सही है, थ्री के लिए चला सही है, फोर के लिए चला सही है, फाइव के लिए चला सही है, सिक्स के लिए जब ये आया तो ये फॉल्स हो गई। अब जब इफ कंडीशन फॉल्स हो गई तो किसमें जाएगी, एल्स में जाएगी। एल्स में आ गया ब्रेक, तो ब्रेक से सीधा कहाँ लैंड कर गया, लूप के बाहर। ये आपकी ब्रेक स्टेटमेंट का कमाल है, ठीक है। तो हमें ये चीज़ थोड़ी समझ में आ गई कि ठीक है भैया For Loop इस तरीके से लिखते हैं, और क्या क्या कर सकते हैं वो देखते हैं कि और क्या क्या किया जा सकता है For Loop के साथ। भैया क्या मैं दो वेरिएबल डाल सकता हूँ, मतलब इंट ए लिख दिया मैंने, int a is equal to zero, और मैंने लिख दिया b is equal to one, और मैंने सेमी कोलन डाल दिया। बिल्कुल डाल सकते हो। मैं दो कंडीशन डाल सकता हूँ, मैं लिख दिया कि यार a less than equal to zero and and b less than equal to one, दो कंडीशन डाल दी, बिल्कुल डाल सकते हो। मैं दो अपडेशन कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकते हो, a minus minus comma b minus minus, लो हो गया। अब मैंने बोला कि यार सी आउट ए बी, प्रिंट करूँ, चलो इसको हटा देता हूँ पहले। हमने रन कर दिया। ओए होए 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 होए, क्या कर रहा है ये? इसने इतनी सारी नेगेटिव वैल्यू क्यों प्रिंट कर दी? समझते हैं इस चीज़ को एक बार। ए जो था वो ज़ीरो था, a less than equal to zero होना चाहिए, ठीक है, b less than equal to one होना चाहिए, जो कि हमेशा नेगेटिव करके और नेगेटिव जाता रहेगा। तो हमने कंडीशन ही गलत लिखी हुई है। अगर हम इसको कर दें greater than equal to zero और इसको कर दें greater than equal to one, अब चला के देखें, हमारी कंडीशन गलत होने की वजह से वो नीचे जाता जा रहा है और एक इन्फानाइट लूप में फंस गया है। अब देखते हैं क्या होता है। हमने रन किया, जीरो और वन प्रिंट हो गया, अब बिल्कुल सही चल रहा है। इसका हमें क्या समझ में आता है कि यार हम मल्टीपल चीज़ें भी, मल्टीपल variables भी यहाँ पर डाल के उनको प्रोसेस कर सकते हैं। मल्टीपल कंडीशंस हो, चाहे मल्टीपल अपडेशन हो, चाहे मल्टीपल इनिशियलाइजेशन हो। भैया एक और वेरिएबल डालने का मन कर रहा है, डाल ले भाई, c is equal to two. भैया सी को ना माइनस करने का मन कर रहा है, कर ले भाई। भैया एक कंडीशन और डाल लूँ, डाल ले भाई, c greater than equal to two. भैया यहाँ प्रिंट करा दो, ठीक है भैया रन करें, करो। हाँ वो कह रहा डॉट लगा वो पागल, कॉमा लगा ले, कॉमा लगा दिया, रन करते हैं, जीरो वन टू सही चल रहा है भैया। अब समझ आ गया, अब कर लूँगा मल्टीपल मल्टीपल सारी गेम समझ में आ चुकी, मज़ा आ गया एकदम, ठीक है। तो आपको ये भी समझ में आ चुका है अब। तो एक चीज़ यहाँ पर है जो हमें समझनी पड़ेगी For Loop के फ्लो के बारे में। हमने समझ लिया कि यहाँ पे इनिशियलाइजेशन होती है, हमने समझ लिया यहाँ पे कंडीशन होगी, यहाँ पर आपका अपडेशन होगा और ये आपका For Loop हो गया, ये आपकी बॉडी होगी लूप की। फ्लो कैसा होता है? सबसे पहली बार आप आते हो यहाँ पे वन टाइम ओनली, एक बार आप आ गए ख़त्म। उसके बाद आप आते हो कहाँ पर, इस कंडीशन पे। कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो आप आते हो बॉडी पे, जब बॉडी कंप्लीट हो गई फिर आप आते हो अपडेशन पे, अपडेशन हो गया फिर आप आते हो कंडीशन पे, कंडीशन ट्रू हो गई फिर आप आते हो बॉडी पे, बॉडी हो गई फिर आप आते हो अपडेशन पे, अपडेशन हो गई फिर आप आते हो कंडीशन पे। ऐसे तब तक करते हो जब तक कंडीशन आपकी फॉल्स नहीं हो जाती। ये आपका For Loop का फ्लो है, ठीक है। इस प्रकार आपका For Loop एग्जीक्यूट होने वाला है। ये चीज़ में समझ में आ गई होगी। डन है भैया। एक क्वेश्चन करते हैं, कर लो भैया। हमने बोला कि हमें वन से लेकर एन तक सारे नंबर का सम निकाल के दो। अभी सिंपल सिंपल कर रहे हैं, बढ़िया वाले भी करेंगे। हमने बोला वन से एन तक सबका सम निकाल के दो। एन की वैल्यू हमने इनपुट करा ली। अब क्या करा हमने, हमने बोला int sum is equals to zero. हमने बोला इंट, ये तो चलो For Loop के अंदर हमने जब स्टार्ट किया For Loop, हमने आई शुरू किया वन से, ठीक है, और less than equal to n तक, ठीक है, और आई प्लस प्लस।
ठीक है, हमें समझ में आ गया I one से स्टार्ट हो रहा है और less than equal to N तक जाएगा और ये हो गया। हमने इन सबको सम में प्लस करा दिया, sum is equal to sum plus I. इसको लिखने का एक और तरीका पता था हमें, वो क्या था, sum plus equal to I. इसको हटा देते हैं हम, हमने इसको आउट कर दिया, cout sum done, print हो गया। सिंपल लग रहा है भैया, तो वाइल से भी आसान लग रहा है दिखने में। आपकी मर्जी, आपको वो आसान लगेगा, ऐसा कुछ तो आसान लगेगा, जो आसान लगेगा वो यूज़ कर लेना। कहाँ तक, फाइव तक, फिफ्टीन, सही है, बढ़िया चल रहा है। थोड़ा बड़े नंबर के साथ देखते हैं भैया, हंड्रेड, वो फिफ्टी फिफ्टी, ये भी सही चल रहा है। तो बहुत आसान चीज़ है, बहुत मज़ा आ रहा है, आप, आप समझ भी गए हो For Loop के बारे में। भैया एक चीज़ और करनी है, एक और क्वेश्चन करवा दो। चलो एक और क्वेश्चन करते हैं। ब्रेक आप यहाँ पे समझ चुके हैं कैसे यूज़ करना है, वो भी आपको दिखाएंगे अभी। एक क्वेश्चन आपको करवाते हैं यार। एक चीज़ होती है फिबोनाची सीरीज, फिबोनाची सीरीज, इसको कुछ लोग फिबोनाची बोलते हैं, कुछ फिबोनाची बोलते हैं, मैं फिबोनाची बोलता हूँ, ठीक है। कैसे होती है, zero one one two three five eight thirteen twenty one so on. क्या होता है, पिछले दो नंबर का सम जो होता है अगला नंबर होता है, समझ गए। जीरो वन से आपका वन बन गया, वन वन से आपका टू बन गया, वन टू से आपका थ्री बन गया, टू थ्री से आपका फाइव बन गया, थ्री फाइव से आपका एट बन गया, फाइव एट से आपका थर्टीन बन गया, एट थर्टीन से आपका ट्वेंटी वन बन गया। आपको क्या समझ में आ रहा है कि कोई भी नंबर कौन से नंबर से बन रहा है, उसके पीछे वाले एक नंबर से और उसके पीछे वाले दूसरे नंबर से, है ना। ट्वेंटी वन किससे बना होगा, पीछे वाले थर्टीन से और उसके एक और पीछे एट से। डन है, समझ में आ गई ये चीज़। प्रिंट करा दो इस चीज़ को फिर, ठीक है। अब इसको हमें प्रिंट करवाना है, ये देखते हैं कैसे करेंगे हम। मान लेते हैं कि हमें शुरू के दस नंबर प्रिंट करवाने हैं, ठीक है। हमने एन की वैल्यू मान ली कि यार शुरू के दस नंबर प्रिंट करवाने हैं, मान लिया हमने, एज्यूम कर लिया। अब शुरुआत करते हैं। हमें पता है कि पहला नंबर क्या है, ए क्या है, जीरो है, और बी क्या है, वन है। दो नंबर तो हमारे पास होने चाहिए तभी तीसरा निकाल पाएंगे हम, दो तो इंपॉर्टेंट है। तो हमने बोला यार ये वाला ए है और ये वाला बी है, अब बाकी हम निकालते रहेंगे इनसे। कैसे, हमने बोला कि for int I is equals to one, और मैं चाहता हूँ कहाँ तक जाना, दस बार तक जाना, less than equal to ten I plus plus, या फिर मैं इसको एन कर देता हूँ सीधा, क्योंकि एन में टेन ऑलरेडी रखा हुआ हमने। दस बार चलेगा ये लूप, वन से लेके एन तक, एन जो है वो टेन है, दस बार चलेगा, ठीक है। अब हमने क्या किया, हमने बोला कि भाई सबसे पहले तो तू इनका सम प्रिंट करवा दे। ऐसा करो, आपने बोला कि जो अगला फिब नंबर है, नेक्स्ट नंबर है, वो है ए प्लस बी, इन दोनों का सम से बनेगा। तो तू भाई ऐसा कर, पहले ना प्रिंट ही करा ले वो, सी आउट नेक्स्ट नंबर, ये प्रिंट करवा लिया। अब देखते हैं क्या हुआ। हमने क्या किया, ए और बी को जोड़ के एक नया नंबर आया जीरो प्लस वन से वन, उसको प्रिंट करवा लिया। हमारे पास तीन नंबर दिख रहे हैं अभी हम। पहला सम जो आया इसका वो है वन, बी जो है वो है वन, ए जो है वो ज़ीरो। अब हमें क्या करना होगा, इस नंबर को ए बनाना है और इस नंबर को बी मानना है। तो यानी कि जो वन है उसको इसमें ट्रांसफ़र कर दो और जो ये है उसको इसमें ट्रांसफ़र कर दो। अब यहाँ पे ऑर्डर बहुत मैटर करेगा। मान लो हमने सम पहले ट्रांसफ़र कर दिया, sum is equal to one, sum मतलब क्या है, नेक्स्ट नंबर जो हमने अभी कोड में लिखा हुआ। मान लो हमने सम पहले ट्रांसफ़र कर दिया तो उस केस में क्या होगा, इसके अंदर चलो कोई दिक्कत नहीं है, बट मान लो अगर सम की वैल्यू टू होती तो यहाँ पे बी टू हो जाता और फिर जो मुझे बी इसमें ट्रांसफ़र करना होता तो वो गलत हो जाता, क्योंकि बी की वैल्यू तो वन थी ना यार। तो हमें पहले बी ट्रांसफ़र करना पड़ेगा ताकि पहले बी ए में आ जाए और फिर सम जो है वो बी में आ जाए। तो ये हमारा सही तरीका है, ठीक है, इससे हमारी कोई भी वैल्यू पॉल्यूट नहीं होगी। तो हमने क्या बोला कि A is equal to B, यानी बी ए के अंदर आ गया, और फिर हमने क्या बोला B is equal to next number, ठीक है, और हमने बोला ख़त्म, डन, होगी मेरी सीरीज शुरू। चला के देखें, शुरू हुई है one two three five eight thirteen twenty one thirty four, और उसके बाद ये फिफ्टी फाइव और उसके बाद ये एटी नाइन, बिल्कुल सही चल रहा है भैया। पर स्टार्टिंग के दो करेक्टर कहाँ गए, वो ये रहे, ये हमने प्रिंट ही नहीं कराए, तो इनको प्रिंट कराओ ना, सी आउट ए। अब देखो समझ गए इस चीज़ को, नहीं समझ आई दोबारा समझा देते हैं। देखो सीरीज थी zero one one two three five eight thirteen twenty one, मैंने इसको बोला ए, मैंने इसको बोला बी, ए और बी से मेरा क्या आ गया, फिब नंबर आ गया, अगला नंबर आ गया जो कि क्या है, ये है, ठीक है। अब क्या है, इसको ए बनाना पड़ेगा और इसको बी बनाना पड़ेगा। उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए हमने क्या किया, हमने इसको ए के अंदर डाल दिया। वो कैसे डाला, A is equal to B करके, ए के अंदर बी वाली वैल्यू डाल दी, और हमने फिर क्या किया, इसको बी के अंदर डाल दिया। वो कैसे डाला, बी के अंदर एफ की वैल्यू डाल दी, या फिर जो हमने नेक्स्ट नंबर था, ठीक है। तो ये पूरी गेम थी यार, इस पूरी गेम के थ्रू आप चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, ठीक है। जिसको नहीं समझ आए कोई बात नहीं, आगे और भी चीज़ें करने वाले हैं, डन है। फिर की फिर अभी आगे हम फिर दोबारा उठाएंगे, आगे और चीज़ें हैं इसमें करने लायक, वो आपको दिखाएंगे। एक एग्जांपल और करते हैं भैया, वहाँ ब्रेक का यूज़ करेंगे। मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था प्राइम नंबर वाला, और वो बीच में छोड़ दिया था कि यार अभी ना इतना ही ठीक है, इसको हम बाद में फिर दोबारा उठाएंगे। जहाँ पे हमने दिखाया था ना टू के लिए प्राइम नहीं है, थ्री के लिए प्राइम है, ऐसा कुछ कुछ करा था हमने, वैसा क्वेश्चन। हमने बोला कि यार नंबर है सेवन, आपको बताना है कि क्या ये नंबर प्राइम है या नहीं।
है ना। तो उसके लिए क्या होता था, one two three four five six seven, आपको वन को छोड़ के सेवन को छोड़ के बीच में जितने भी नंबर हैं, यानी कि वन को छोड़ के और एन को छोड़ के बीच में जितने नंबर हैं जो कि टू से लेके एन माइनस वन तक होंगे, उन सबसे सेवन को डिवाइड करना था और चेक करना था कि रिमाइंडर किसी भी केस में जीरो के इक्वल ना आए। इन शॉर्ट आपको इन सभी नंबर से, लेट्स से कि ये सारे नंबर को हम आई से डिनोट कर रहे हैं, तो हम बोल रहे हैं कि एन को जब भी हम आई से मॉडुलस करेंगे और हमारा ज़ीरो आएगा तो वो हो गया नॉट प्राइम। आई यहाँ पे कहाँ पे है, आई यहाँ पे शुरू होता है टू से और ख़त्म होता है एन माइनस वन पे। एन जो है वो है हमारा इनपुट, और अगर n modulus I not equal to zero है सबके लिए फॉर ऑल आई, तो भाई साहब प्राइम नंबर है। समझी थी हमने ये चीज़, वाइल लूप से हमने प्रोग्राम भी इंप्लीमेंट किया था, अब For Loop से करने का ट्राई करते हैं एक बार, ठीक है। सबसे पहले हमने एन की वैल्यू ले ली यार कि एन क्या है। अब हमें चेक करना है क्या ये प्राइम है या नहीं। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, लूप करके सबसे डिवाइड करके चेक करना पड़ेगा। हमने बोला For Loop है, दो से स्टार्ट करना है और कहाँ तक, लेस देन एन तक। इक्वल टू एन क्यों नहीं, क्योंकि सात से सात डिवाइड हो जाएगा तो प्राइम नंबर तो वैसे ही नहीं हुआ वो, है ना, इसलिए लेस देन एन और आई प्लस प्लस। अब हमें क्या चेक करना था, हमें चेक करना था कि यार if n modulus i is equal to is equal to zero, zero आ गया, क्या मतलब है, क्या मतलब है इस बात का, इसका मतलब है भाई साहब नॉट अ प्राइम नंबर, है ना, क्योंकि प्राइम नंबर में तो किसी के साथ रिमाइंडर जीरो आता ही नहीं है, पर यहाँ पे जीरो आ गया तो नॉट अ प्राइम नंबर। तो हमने क्या बोला कि भाई C out not a prime number. अगर मेरा किसी से डिवाइड हो गया तो क्या मेरा आगे वाले नंबर से डिवाइड करना जरूरी है? अगर मुझे पहले ही पता लगेगा नॉट अ प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है ही नहीं, तो आगे से डिवाइड क्यों ही करूँ? मान लेता टू थ्री फोर फाइव सिक्स से डिवाइड करना था, टू से ही पता लग गया मुझे यार कि प्राइम नंबर नहीं है, तो क्या मैं three four five six divide करूँगा? नहीं करूँगा, है ही नहीं भाई तू प्राइम नंबर। तो मुझे लूप को रोकना है, और जब लूप रोकना है तब क्या करते हैं, ब्रेक। अभी सीखा था हमने, तो हमने लिखा ब्रेक, ये लूप तोड़ के बाहर आ जाएगा और कंसिडर करेगा ही नहीं, आगे बढ़ेगा ही नहीं लूप में, सीधा बाहर आ जाएगा लूप के बाहर। डन है। एल्स, एल्स वाला केस, एल्स वाला केस मतलब यानी रिमाइंडर इज नॉट जीरो, यानी कि maybe prime, maybe I don't know, पता नहीं है ना। हो सकता है कि यार टू थ्री फोर फाइव से डिवाइड करना हो, टू से रिमाइंडर जीरो नहीं आया, क्या पता थ्री से आ जाए ना, तो टू से नहीं आया इसका मतलब ये थोड़ी प्राइम नंबर बन गया। सबसे नहीं आएगा तो मानूंगा, समझ रहे हो इस चीज़ को, दोबारा समझते हैं। मान लो फाइव को देखना है, वन टू थ्री फोर फाइव, इन तीनों से डिवाइड करना है। मान लो इसके बाद डिवाइड किया तो रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, पर इसका मतलब ये थोड़ी कि प्राइम नंबर बन गया, नहीं, उससे पहले मुझे इससे और इससे तो डिवाइड करना पड़ेगा ना। जब सबसे डिवाइड हो जाए और रिमाइंडर ज़ीरो ना आए तब मानूंगा भाई, पहले सबसे डिवाइड कर तब मानूंगा प्राइम तू है। तो इन शॉर्ट यहाँ पे कुछ लिखना ही नहीं था, कुछ लिखना ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो इसकी कोई नीड ही नहीं थी, इसको हम हटा देते हैं। क्या मैं कोई एक वेरिएबल बना सकता हूँ, बूल, बूल जिसको बोलूँ कि इज़ प्राइम, कि यार ये प्राइम नंबर है या नहीं, इज़ प्राइम. इसको स्टार्टिंग में हमने बोल दिया वन, शुरू में मान लिया कि हमने ट्रू लिख दिया, इनिशियलाइज कर दिया ट्रू के साथ कि हाँ भाई तो प्राइम है। और जैसे ही हमें पता लगता है कि प्राइम नंबर नहीं है, तो क्या मैं लिख सकता हूँ कि इज़ प्राइम जीरो है, कि तो प्राइम नंबर है ही नहीं तो जीरो कर दो ना भाई इसको। और जब मैं इस लूप से बाहर निकलूंगा, जैसे ही मैं लूप से बाहर निकलूंगा तो मैं चेक कर लूँगा कि यार इस प्राइम की वैल्यू क्या है। अगर ये जीरो है तो इसका मतलब क्या है कि भाई नॉट अ प्राइम नंबर, नहीं तो इज़ अ प्राइम नंबर। ये हम पहले यहाँ लिख चुके हैं तो इसको हटा सकते हैं यहाँ से। डन है, चीज़ समझ में आई हमें। रन करके देखते हैं इसको एक बार। मैंने बोला फोर्टीन, इसने बोला नॉट अ प्राइम नंबर, ठीक है। मैंने बोला सेवन, इसने बोला इज़ अ प्राइम नंबर। मैंने बोला एक सौ एक, इसने बोला इज़ अ प्राइम नंबर। मैंने बोला एक सौ बारह, इसने बोला नॉट अ प्राइम नंबर। बिल्कुल सही चल रहा। पर क्या हमें लॉजिक समझ में आया? मैं आपको यहाँ पे सिखाना चाह रहा था कि ब्रेक कैसे यूज़ करते हैं, आपको समझ में आ गया। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए अगर मैं समझाऊँ, फोर्टीन है, वन टू थ्री ऐसे करते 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 थर्टीन और फोर्टीन, यहाँ से लेके यहाँ तक हमें डिवाइड करना, चेक करना कि रिमाइंडर जीरो आ रहा है कि नहीं। ये तो टू से डिवाइड होकर रिमाइंडर जीरो आ गया, तो क्या मैं यहाँ से डिवाइड करूँगा यहाँ से यहाँ तक? नहीं करूँगा ना दोस्त। तो जैसे टू से डिवाइड हो गया और रिमाइंडर जीरो आ गया, तो मैंने बोला भाई निकलो, ब्रेक हो गया, सो जाओ अब, बारह जो लूप से। ये गेम थी सारी की सारी ब्रेक की, ठीक है। तो ब्रेक हमें समझ में आ चुका है भाई, अब बड़ा समझ में आया अच्छे से ब्रेक। और कोई भाई बहन है इसका? बिल्कुल है। तो ब्रेक का एक छोटा भाई है, उसका नाम है कंटिन्यू, ठीक है। कंटिन्यू आपकी पर्टिकुलर आइटरेशन को स्किप करने के लिए। आइटरेशन क्या होता है यार भैया, ये देखो जैसे यहाँ पे फोर हमने बोला था ना यार, int i is equal to zero से लेके मान लो फाइव तक हमने बोला था, तो आई प्लस प्लस ऐसे करके। तो देखो एक बार आई ज़ीरो होगा, फिर बढ़ के एक बार I one होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा। तो इसका मैं बोल दूंगा कि फर्स्ट आइटरेशन है, इसका मैं बोल दूंगा सेकंड आइटरेशन है, इसका बोल दूंगा थर्ड आइटरेशन है। यानी जोन सी बार आप लूप के अंदर एंटर कर रहे हो उसको मैं वो नंबर के आइटरेशन बोल दूंगा। यहाँ मैं लूप में पहली बार घुसा था फर्स्ट आइटरेशन, ऐसे करके इसको बोल दूंगा सिक्स्थ आइटरेशन। इसको हम आइटरेशन बोलते हैं। अब मैं आपको समझा रहा था कंटिन्यू। कंटिन्यू का काम क्या है, अगर आप कोई आइटरेशन को स्किप करना चाहते हैं मेरा कुछ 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 स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करी मैंने, और मैंने बोला कि यार अब नीचे वाली मैं नहीं कर रहा, दोबारा शुरू से करते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि फोर ये रहा, int i is equal to zero, ठीक है, i less than five, i plus plus, यहाँ मैंने बोला यार सी आउट हाई, यहाँ मैंने बोला सी आउट हे, फिर यहाँ मैंने बोला कंटिन्यू, फिर यहाँ मैंने बोला सी आउट रिप्लाई तो कर दे, डन है। तो ये मान लो मेरा कोड है, ये मेरा कोड है। यहाँ पे क्या होगा, I is equal to zero में हाई प्रिंट हो जाएगा, डन है, हे प्रिंट हो जाएगा, डन है। कंटिन्यू आ गया, कंटिन्यू ने क्या बोला, अरे तू छोड़ यार, तू ऐसा कर बेटा वापस जा। यहाँ पे आई प्लस प्लस हुआ और फिर ये कंडीशन आई और आप फिर दोबारा यहाँ आ गए, फिर आप यहाँ आ गए, फिर आप यहाँ आ गए, ये फिर दोबारा यहाँ ले गया, ये फिर यहाँ ले गया, अगर ट्रू हो गई फिर यहाँ आ गए, फिर यहाँ आ गए, फिर यहाँ आ गए, ये फिर यहाँ ले गया। इन शॉर्ट कंटिन्यू के नीचे वाला पार्ट अनरीचेबल हो गया। समझ गए? समझे कि नहीं समझे? ये गेम थी सारी की सारी। कंटिन्यू भी समझ आ चुका होगा। क्या मैं इसको कोड करूं? कर देते हैं। मैंने बोला for int i is equal to zero, i less than n i plus plus, मैंने एन की जगह फाइव डाल दिया, मैंने बोला सी आउट हाई, मैंने बोला सी आउट हे, मैंने बोला कंटिन्यू और मैंने बोला सी आउट रिप्लाई तो कर दे, डन। चला के देखें, चलो hi hey hi hey hi hey hi hey hi hey, पांच बार आ गया, बट एक बार रिप्लाई तो कर दे नहीं आया। आप लॉजिक समझ चुके हैं पूरा का पूरा, डन है। चलो बढ़िया। तो हमें ये चीज़ समझ में आ चुकी है यार कि हाँ यार ऐसा कुछ कुछ होता है। हमें ब्रेक भी आ गया, हमें कंटिन्यू भी आ गया। अब हम कुछ और करना चाहते हैं, ठीक है, हम थोड़ा बहुत थोड़े फिर दोबारा आउटपुट वाले क्वेश्चंस कर लेते हैं। यहाँ पे मैं आपको फिर दोबारा कुछ आउटपुट वाले क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, इन सब क्वेश्चंस को आपको कंप्लीट करना है और जाके कमेंट में इनके आंसर बताने हैं, डन है। तो ये क्वेश्चंस आपके आ चुके हैं, ठीक है। For loop के ऊपर हो गया आपका, ब्रेक और कंटिन्यू के ऊपर हो गया, मज़ा बड़ा आएगा सॉल्व करते टाइम।
आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं variables पे और उनके स्कोप पे। कि यार वेरिएबल तो हमने देख लिया था कि वेरिएबल कैसे इनिशियलाइज करना है, क्या तरीका है, स्कोप क्या होता है। हम एक वेरिएबल की लाइफ टाइम की बात कर रहे हैं, हम एक वेरिएबल के इम्पैक्ट की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल इनिशियलाइज कर दिया, किसी और जगह मैं इसको यूज़ करने का ट्राई करूँगा तो क्या वो पॉसिबल है। चलो समझते हैं इस चीज़ को, क्या मतलब है इस बात का। तो स्टार्ट कर रहे हैं पहले आपके स्कोपिंग वाले तरीके के साथ। मैंने बोला कि सी आउट कर दो यार ए, आपका पहला एग्जाम्पल मैंने रन कर दिया। ये कहता है use of undeclared identifier A. तो ये कंपाइलर कह रहा है ए क्या चीज़ है भाई, क्या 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 हुआ, क्या है, दिमाग ठिकाने पे है। तो ये कह रहा है कि भाई ए है क्या, मुझे बताओ तो पहले ए क्या चीज़ है। तो किसी भी वेरिएबल को यूज़ करने से पहले उसको भाई साहब डिक्लेयर करना पड़ेगा। अब मैंने डिक्लेयर कर दिया, बट मैंने तो ए में कुछ डाला ही नहीं। अब क्या होगा, रन करके देखें तो यहाँ पे तो वन आ गया। ये कैसे हुआ? तो भाई साहब यहाँ पे आपके कंपाइलर ने गार्बेज वैल्यू डाल दी है ए को, कुछ भी दे दिया अपनी मर्जी से, ठीक है, हमने कुछ नहीं दिया। अब हम यहाँ पर देने का ट्राई करते हैं, रन करते हैं, ठीक है। हमें क्या समझ में आया कि कोई भी चीज़, कोई भी वेरिएबल हम तब तक यूज़ नहीं कर सकते जब तक हमने उसको क्रिएट ना किया हो। जब ये नहीं था तो वेरिएबल क्रिएट ही नहीं हुआ था, ऐसी कोई मेमोरी ही नहीं थी जिसका नाम ए हो, ठीक है, तो इसलिए वो हमें एरर दे रहा था। ये वाली चीज़ समझ में आ गई है, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अब मान लो कि हमने यहाँ पे लिखा था, हमने वहाँ पे ए मान लो इनिशियलाइज किया हुआ है। अब हम एक इफ़ कंडीशन के अंदर जाते हैं। इफ़ हमने बोला इफ़ ए इफ़ ट्रू, मान लो कुछ भी हो गया, हम इसके अंदर जाएंगे ही जाएंगे। इफ़ ट्रू लिखते हैं तो कुछ भी मतलब अंदर इफ़ के अंदर जाना ही जाना है। हमने बोला सी आउट ए, क्या इस ए को मैं यहाँ पे एक्सेस कर सकता हूँ? इस ए को मैं अंदर एक्सेस कर पाऊँगा? रन करते हैं। मैंने रन किया, दो नंबर थ्री आ गया। क्या नहीं, ऐसे तो एक्सेस कर सकते हैं। मैंने बाहर इनिशियलाइज कर रखा है मेन के अंदर और मैं इफ़ में उसको यूज़ करने का ट्राई कर रहा हूँ तो भाई ये हो जाएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब मान लो कि मैंने यहाँ पर एक और इंट ए बना दिया, int a is equal to five. हाँ, अब क्या होगा भैया, यहाँ तो पहले इंट ए बना पड़ा, यहाँ पे आपने फिर से बना दिया, एरर नहीं आएगा? नहीं आएगा। ये जो इंट ए बना है ये इस स्कोप में बना है, इस ब्लॉक के अंदर। तो अगर अब मैं ए प्रिंट करने का ट्राई करूँ तो भाई साहब गेम अलग होगी। अब ए यहाँ पर फाइव आएगा और ये वाला थ्री आएगा, तो थ्री और फाइव प्रिंट होना चाहिए। पहले तो कुछ एरर है, अच्छा ये सिलेक्ट करने पर एरर आ जाता है, ये रन करते हैं, थ्री और फाइव प्रिंट हो गया, ठीक है। तो भाई ये वाला जो ए है वो है इस ब्लॉक के लिए, ठीक है। इस ब्लॉक के अंदर कहीं पर भी एक्सेस करना चाहें कर सकते हैं। ये वाला जो ए बना है ये बना है इस ब्लॉक के लिए। अगर मैं इस ब्लॉक के बाहर जाके ट्राई करूँगा इसको एक्सेस करने का, मैं बोल बोल रहा हूँ सी आउट ए, तो ये जो ए होगा ये इस ब्लॉक ये वाला होगा, क्योंकि इस पूरे ब्लॉक में ये वाला अवेलेबल है। तो जब मैं प्रिंट करूँगा तो तीन प्रिंट होना चाहिए, तीन पाँच तीन, बहुत बढ़िया। इस ब्लॉक का ए ये है और इस ब्लॉक का ए ये है। मान लो इसका नाम बी होता और अगर मैं इस बी को बाहर एक्सेस करने का ट्राई करता तो, तो ये कहता भाई क्या है बी, मुझे नहीं पता, ये बी यहीं बना था और ये भी इस ब्लॉक के ख़त्म होने पर ही मर जाएगा, डाई हो जाएगा। इस बी को मैं बाहर एक्सेस नहीं कर सकता। जो अंदर बना है, जिस ब्लॉक में बना है, उसकी प्रेजेंस उस ब्लॉक के अंदर ही है, उसके बाहर मैं उसको रेफर नहीं कर सकता, उसके बाहर मैं उसको प्रिंट नहीं कर सकता, यूज़ नहीं कर सकता, अपडेट नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता। मुझे यहाँ पर एक नया भी बनाना पड़ेगा। अब प्रिंट करूँगा तो हो जाएगा, पर वन होगा, पर हमने तो अंदर फाइव करा हुआ है, क्योंकि ये वाला जो बी है वो ये वाले बी को पॉइंट करेगा। ये बात समझ में आ गई है, बहुत शानदार। ठीक है, अब अगर मान लो मैं यहीं पर सेम स्कोप में एक और भी बना दूं, अब क्या होगा भैया? मैं बोलूँगा कि तुम बना ही नहीं सकते। आप बोलोगे मैंने तो बना दिया। आप बोलूँगा बना ही नहीं सकते भाई, कैसे? रन कर लो। उसने बोला रीडेफिनेशन ऑफ बी, क्या कर रहे हो, दोबारा क्या बना रहे हो? तो ये हम बना ही नहीं सकते, समझे? कि हमने गलती कर दी है। अब हम अगर For Loop लिख लें, बोलें कि यार int i is equal to zero, i less than eight, कुछ भी नंबर, आई प्लस प्लस, भैया ठीक है। मान लो कि मैंने यहाँ पे भी आई लिखा होता बाहर भी, int i is equal to eight, अब क्या होगा? ये जो फोर है इसने यहाँ पे एक्सप्लिसिटली एक और आई बनाया है, तो ये इसी आई को यूज़ करेगा। ठीक है, तो ये हाई आठ बार प्रिंट होना चाहिए। चला के देख लेते हैं, क्लियर कर देता हूँ। हाई आठ बार प्रिंट हो गया, डन है। तो भैया अब ये जो ये लिखा था ये क्यों नहीं चल रहा? देखो अगर मैं इसको हटा दूं, अब इसको नहीं पता कि आई क्या चीज़ है फोर को। अब वो देखेगा ऊपर बाहर कुछ था क्या ऐसा आई जैसा, इसको मिला यार ये लिखा तो हुआ है आई, तो अब ये जो है हाई एक बार भी प्रिंट नहीं होगा। रन करते हैं, डन, नहीं हुआ। समझे इस चीज़ को? तो ये आपकी वेरिएबल के स्कोप वाली चीज़ है यार। अगर कोई किसी ब्लॉक में डिफाइन हो रहा है तो उसकी प्रेजेंस उस ब्लॉक के अंदर ही है, उसके बाहर वो मर जाएगा। अंदर जितना मर्जी यूज़ कर लो। अगर आप चाहो कि यार मैं सेम ब्लॉक के अंदर सेम नाम के डिफाइन नहीं कर पाओगे। जैसे हमने यहाँ पे देखा था ना, ये बी था और ये एक और बी बनाया, नहीं हो सकता। बट क्या मैं इफ़ कंडीशन के अंदर कर सकता हूँ ये चीज़? बिल्कुल कर सकते हो। आपने एक और बी बना दी यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एक और इफ़ हो गई मान लो, यहाँ पे एक और बी बना दिया, यहाँ पे एक और इफ़ हो गई, यहाँ पे आपने एक और बी बना दिया। भैया एरर नहीं आएगा, चला के देख लेते हैं। ब्लॉक के अंदर एक और ब्लॉक बनाते हो तो ये वाला जो बी है ये इस ब्लॉक के लिए वैलिड है, ये वाला जो बी है ये इस ब्लॉक के लिए वैलिड है, इस ब्लॉक के अंदर ये वाला ब्लॉक भी आता है। तो अगर मैं यहाँ पर ये नहीं लिखता और यहाँ सी आउट बी कर देता तो कौन सा बी को पॉइंट कर रहा है दोस्त ये? ये इस वाले बी को पॉइंट करता, समझे? दोबारा समझाता हूँ आपको, यहाँ पर समझाते हैं। देखो, आप एक बड़े ब्लॉक में दो सेम वेरिएबल नहीं बना सकते। आप एक बड़े ब्लॉक में एक वेरिएबल बनाओ, उसके अंदर एक और ब्लॉक अगर हो उसके अंदर वो सेम वेरिएबल बना सकते हो। आप चाहो तो इसको यूज़ कर लो, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि यार इस वाले को यूज़ करना है तो इस वाले को मत क्रिएट करो और सीधा इस वाले को यूज़ कर लो। जितने अंदर ब्लॉक बनाते जाओगे उतना सेम वेरिएबल दोबारा नाम दे सकते हो आप, ठीक है। अब ये जो बड़े वाला बी है ये इस पूरे ब्लॉक में लाई करता है, ठीक है। तो इस पूरे ब्लॉक में ये छोटा ब्लॉक भी आता है, तो मैं इस बी को कहीं भी यूज़ कर सकता हूँ, इस छोटे ब्लॉक के अंदर भी बाहर भी। पर अगर मैं इस छोटे ब्लॉक में एक और भी बना दूँ तो जब मैं बी को यूज़ करूँगा तो वो वाला भी यूज़ होने वाला है। हम समझ चुके हैं, ठीक है। नहीं समझे एक और बार समझा देता हूँ। एक सिंगल ब्लॉक में मल्टीपल सेम नाम के भी नहीं चल पाएंगे, मतलब मल्टीपल सेम नाम के वेरिएबल नहीं चल पाएंगे। मैं एग्जाम्पल के लिए बी ले रहा हूँ, पर अगर मैं चाहूँ चलाना तो मुझे एक और ब्लॉक क्रिएट करना पड़ेगा। मान लेते हैं यहाँ पे वेरिएबल ए था, तो अगर मैं यहाँ पे भी क्रिएट कर सकता हूँ, अलाउड है। ये वाला ए मैं यहाँ भी यूज़ कर सकता हूँ और मैं यहाँ भी यूज़ कर सकता हूँ, बट अगर यहाँ पहले से ए बना है तो ये वाला ए यूज़ होगा, अगर ये नहीं बना हुआ तो ये वाला यूज़ हो सकता है। समझ गए? यही समझाना चाह रहे हैं आपको हम, बस बहुत सिंपल था, कॉम्प्लिकेट ना कर दिया बस मैंने आपके लिए ये, है ना। अब आगे चलते हैं, हम बात कर सकते हैं ऑपरेटर की प्रेसिडेंस की। ऑपरेटर की प्रेसिडेंस की कि यार किसकी अथॉरिटी ज़्यादा है। अगर बहुत सारे ऑपरेटर एक लाइन में लिखे हैं तो पहले कौन सा वाला एग्जीक्यूट करने वाला हूँ। अगर मैं एग्जांपल के लिए आपको बोलूँ कि यार एक आउटपुट है, एक एक्सप्रेशन है जहाँ लिखा है कि भाई two multiply three divide four plus five, ऐसे होगा, ठीक है। नहीं समझ आ रहा भैया, कोई भी कर लो क्या फ़र्क पड़ता है। अच्छा देखो, अगर मैंने पहले डिवाइड कर लिया तो हो जाएगा two multiply zero plus five, क्योंकि Int by int equal to int होता है, मैंने आपको सिखाया था ना पिछले lectures में, इंट बाई इंट जो होगा वो आउटपुट भी इंट देगा। तो थ्री बाय फोर जो होगा वो ज़ीरो पॉइंट समथिंग होता है, तो इंटीजर पार्ट तो ज़ीरो आएगा, तो आपका आंसर फाइव आ गया। और अगर मान लो मल्टीप्लाई पहले हो गया होता तो ये होता six by four plus five, जो कि वन प्लस फाइव जो कि सिक्स, और सिक्स और फाइव दोनों अलग अलग हैं। तो कौन सा ऑपरेटर पहले यूज़ हो रहा है, कौन सा ऑपरेटर पहले लग रहा है, उस पर आपका आउटपुट डिपेंड करता है। तो ऑपरेटर की प्रेसिडेंस एक होती है जिसका यूज़ करके आपको पता लगेगा कि भाई पहले मल्टीप्लाई यूज़ करूँ, डिवाइड करूँ, कौन सा करूँ, समझ नहीं आ रहा। ठीक है भैया, क्या मुझे याद करनी पड़ेगी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई भी ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, हम ब्रैकेट का यूज़ कर लेंगे। अगर मान लो मैंने इसी एक्सप्रेशन को इस तरीके से लिखा होता तो क्या आपको कोई दिक्कत होती? आपको पता है यार पहले मल्टीप्लाई करने को कह रहा है, बाद में डिवाइड करने को कह रहा है, फिर प्लस कर दूंगा। कितना सिंपल होता। टेबल आप याद नहीं करोगे, टेबल हमें याद करने की कोई नीड नहीं है, हम ब्रैकेट का यूज़ करेंगे। इस चीज़ को हम ध्यान में रखेंगे हमेशा कि भाई ब्रैकेट का यूज़ किया हुआ है। ठीक है, टेबल कैसा होता है दिखा देते हैं आपको। तो ये आपका Operator Precedence टेबल है यार। ठीक है, सबसे ज़्यादा देखो, सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस किसकी है, ब्रैकेट की है, तो हम ब्रैकेट यूज़ कर रहे हैं, है ना। बॉटम से टॉप जाओगे आपकी प्रेफरेंस बढ़ रही होगी, और सेम लाइन के अंदर आपकी एसोसिएटिविटी लेफ्ट से राइट की तरफ जा रही है। ठीक है भैया, आप समझ नहीं आ रहा, कोई ज़रूरत नहीं है इसको याद करने की, कोई नीड नहीं है, हमें बस अपना ब्रैकेट सही से लगाना है, सिंपल। कोई याद नहीं करता इसको, कोई भी याद नहीं करता, किसी को याद हो भी नहीं सकता ये। ठीक है, अपना ब्रैकेट ज़रूर लगाना, सिर्फ इतना बोलूँगा। एक बार नज़र मार लेना इस पर क्या चीज़ कैसे लिखी हुई है, पर याद करने की कोई नीड नहीं है। ठीक है, हमने अब तक क्या देख लिया, हमने अब तक देख लिया कि यार Bitwise Operator कैसे कैसे होते हैं। हमने देख लिए एंड और नॉट एक्सॉर, हमने देख लिए शिफ्ट कैसे करते हैं, लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट, और एक बड़े नंबर को शिफ्ट करने से क्या नुकसान हमारा हो सकता है। हमने देख लिया For Loop कैसे लिखते हैं, For Loop के कंपोनेंट क्या क्या होते हैं, For Loop का फ्लो कैसा होता है, For Loop में क्या क्या मॉडिफिकेशन मैं कर सकता हूँ। ठीक है, ये भी हमने सीख लिया। हमने वेरिएबल की स्कोपिंग देख ली, किस वेरिएबल का कितना स्कोप होता है। हमने देख लिया कि Operator Precedence क्या होता है, ब्रैकेट का यूज़ क्यों इंपॉर्टेंट है, ये सब देख लिया। इतना पढ़ने के बाद क्या क्वेश्चन करना ज़रूरी नहीं है? अगर हम क्वेश्चन नहीं करेंगे तो फिर कहाँ लेके जाएंगे इतनी नॉलेज को। थोड़ा क्वेश्चन कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके लिए खोल के रखे हैं जिनको हमें बेसिकली शुरू करना है। डन है, सबसे पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। ईजी प्रॉब्लम है, इस पर वैसे नहीं ध्यान दो तो अच्छा है। इसने बोला आपके पास एक इंटीजर है एन, आपके पास एक नंबर दिया हुआ है, आपको क्या करना है, इसका प्रोडक्ट निकालना है इसके डिजिट का, और इसके डिजिट का सम निकालना है, प्रोडक्ट निकालना है, इसका सम निकालना है, और उन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देना है। प्रोडक्ट क्या आएगा, two multiply three multiply four, ये हो गया twenty four, two plus three plus four हमारा सम हो गया जो कि हो गया नाइन, ट्वेंटी फोर में से नाइन गए, हमारा फिफ्टीन आंसर आ गया। डन है।
समझ में आ गई ये चीज़ हमको? ठीक है भैया, समझ में आ गई। कोड हमें जितना भी करना है वो सारा यहाँ पे करना है, यहाँ पर लिखना है, ठीक है भैया। इसमें से ये टू और थ्री और फोर कैसे निकालेंगे हम बताएंगे। देखिए n is equals to two thirty four basically. अगर मैं n को रिमाइंडर निकालूं टेन से तो क्या आएगा, फोर, डन है। और n क्या है मेरा अभी टू थर्टी फोर, बट यार फोर तो निकाल लिया, फोर तो हटाना है, फोर कैसे हटेगा? अगर को n से टेन से डिवाइड कर दूं तो क्या बचेगा, two three four by ten, जो कि बेसिकली क्या आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। ये तो चाहिए हमें, समझे इस चीज़ को। दोबारा देखते हैं, n मॉडुलस टेन हमें देगा और n बाई टेन क्या देगा, n जो है वो टू थर्टी फोर है, मॉडुलस निकालूंगा फोर हो गया। तो किसी भी नंबर में से अगर मुझे लास्ट डिजिट निकालना है, टू थर्टी फोर में से अगर मुझे लास्ट डिजिट निकालना है, मैं उसका रिमाइंडर ले लूँगा ना बेसिकली टेन के साथ, फोर आ गया। और उसको मुझे छोटा करना पड़ेगा क्योंकि ये निकाल लिया मैंने तो बचा सिर्फ ये, तो उसके लिए मुझे इसको टेन से डिवाइड करना पड़ेगा, ट्वेंटी थ्री हो गया। अब इसको मुझे जो है टेन से रिमाइंडर निकालना है, थ्री आ गया, टेन से डिवाइड करा टू आ गया, इसका टेन से रिमाइंडर निकालना है टू आ गया, ये जीरो हो गया। तो मुझे क्या समझ में आ रहा है कि यार मॉडुलस टेन कर करके मैं रिमाइंडर तो निकाल लूँगा, फोर निकल गया, थ्री निकल गया, टू निकल गया, इसका प्रोडक्ट भी निकल जाएगा और इसका सम भी निकल जाएगा। और रुकना कब है, जब मेरा एन जीरो हो गया। जब मेरा एन जीरो हो गया भाई रुक जाइए तब। हमें रुकने की कंडीशन ही पता लग गई और हमें करना क्या है वही पता लग गया। बार बार हम सेम चीज़ तो कर रहे हैं और बार बार सेम चीज़ कर रहे हैं, लूप लगाना पड़ेगा। दोबारा समझाएं, मान लो कोई नंबर है फोर फिफ्टी सिक्स, हमें फोर फाइव और सिक्स तीन चीज़ें निकालनी है इसमें से अलग अलग। किसी भी नंबर में से लास्ट चीज़ निकालनी हो, लास्ट डिजिट निकालना हो, कैसे निकालते हो, मॉडुलस बाय टेन करके, है ना। टेन से अगर इसको मैं डिवाइड कर दूँ दोस्त, चार सौ पचास छः, ये तो रिमाइंडर होता है। तो four five six modulus ten, छः दे देगा ना, और छः क्या है, लास्ट डिजिट है, ये तो निकालना था। अब छः जब निकल गया है तो इतना चाहिए, इतना कैसे निकालोगे, four five six by ten करके, जो कि फोर्टी फाइव दे देगा। अब समझे लॉजिक, डिजिट निकालना चाह रहे हैं ना बेसिकली हम, डिजिट निकाल निकाल के सम कर देंगे, डिजिट निकाल निकाल के मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब कोड समझते हैं एक बार कैसा होगा। टू थर्टी फोर, हम क्या करेंगे सबसे पहले हम इसमें से डिजिट निकालते रहेंगे। हमारे पास एक बार डिजिट आ गई फोर, तो हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट निकाल लेंगे उसका यूज़ करके, और हम सम भी निकाल लेंगे उसका यूज़ करके, सही है। एक बार डिजिट आ गई थ्री, फिर प्रोडक्ट निकाल लिया और फिर सम निकाल लिया। फिर एक बार डिजिट आ गई टू, फिर प्रोडक्ट निकाल लिया और फिर सम निकाल लिया। भैया कैसे, अगर मैं प्रोडक्ट को वन से इनिशियलाइज कर दूं और सम को जीरो से इनिशियलाइज कर दूं तो कितनी आसान गेम हो जाएगी। प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट मल्टीप्लाई डिजिट, सही है, वन मल्टीप्लाई फोर हो गया। सम क्या हो गया, सम प्लस डिजिट।
ज़ीरो प्लस फोर हो गया। सेम फॉर्मूला हमने यहाँ चिपकाया, सेम फॉर्मूला यहाँ चिपकाया, डन, आ गया आंसर यार, है ना। एट दी एंड हमें सब्ट्रैक्शन करनी है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, प्रोडक्ट माइनस सम। बहुत आसान क्वेश्चन। अब इंप्लीमेंट करके देखते हैं। हमें क्या करना है, हमें तब तक लूप चलाना है जब तक एन जीरो नहीं होता। हमने बोला while n not equal to zero, तब तक लूप चला दो भाई, डन है। हमने बोला remainder, remainder is equals to n modulus ten, ठीक है, ये हमारा रिमाइंडर आ गया। हमने दो चीज़ें इनिशियलाइज करनी थी, एक product int prod is equal to one, int sum is equal to zero. हमने प्रोडक्ट निकाल लिया, product is equal to product multiply remainder, या फिर जो भी डिजिट है इसको डिजिट बोल देते हैं अगर हम। और हमने बोला sum is equal to sum plus digit, दो चीज़ें हो गई। अब हमें एन को डिवाइड करना है, n is equals to n divide ten. यहाँ से हमारा आंसर आ गया। हमारा आंसर क्या है, प्रॉड माइनस सम। इसको हमें रिटर्न करना है। ये रिटर्न का क्या मतलब है ये हम हम समझाएंगे, जब आपको फंक्शंस पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा क्या मतलब है इस बात का। रिटर्न कर दिया मैंने अपने आंसर को। पहले इसको हम जब भी हम अपना कोड सॉल्व कर रहे हैं किसी भी प्लेटफॉर्म पर, इसको हम अपना अपने टेस्ट केस पर चला के देख लेते हैं एक बार। मैंने चला के देखा और ये तो बहुत सही चल रहा है। अपना खुद का टेस्ट केस बनाता हूँ एक बार। मैंने बोला one two three four five six, इस पर चला दो। इनवैलिड केस बोल दिया इसने, क्यों? क्योंकि एन की वैल्यू सिर्फ एक लाख के अंदर हो सकती है। ठीक है, कोई बात नहीं। मैंने बोला one two three four five, चल गया, सही चल रहा है मतलब हमारा कोड एकदम। अब मैं इसको सबमिट करके देख लेता हूँ कि यार जितने टेस्ट केस पीछे हैं बैक एंड में, क्या वो मैं पास करवा सकता हूँ। Done, accepted. Run time zero millisecond, faster than hundred percent of C plus plus online submissions. Done है। तो जितने भी लोगों ने अब तक क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, आपने उन सबसे फास्ट सोल्यूशन बना दिया है। ठीक है, आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है और उसके बाद जो आपका ये है फास्टर देन हंड्रेड परसेंट, स्क्रीनशॉट लेके लिंक्डइन पर डालना है और बोलना है कि अब मज़ा आया ना वीडियो। ठीक है, तो एक क्वेश्चन हमने कर लिया और बड़ा मज़ा आया। ठीक है, हमने अब तक सीख लिया कि किसी नंबर में से डिजिट कैसे निकाल लेते हैं। वन टू थ्री होता, थ्री निकालना है, मॉड मार दे भाई टेन से, सिंपल तो है, आसान है। तो इस तरीके से हमने अपना पहला क्वेश्चन कर लिया। आगे चलें, चलो अगला क्वेश्चन ये वाला निपटाते हैं पहले, नंबर ऑफ वन बिट्स। अब ये क्वेश्चन क्या कहता है, इस चीज़ को समझते हैं एक बार। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है यार। यहाँ पे हमें बोला यार कि एक अनसाइंड इंटीजर आपको दिया हुआ है, आपको बताना है इसमें कितनी नंबर ऑफ वन बिट्स है। मतलब कि एक नंबर होता है जैसे फाइव है, फाइव की बाइनरी रिप्रेजेंटेशन क्या होती है वन जीरो वन, तो आप बोलोगे इसमें कितनी वन बिट्स है, दो। आपका एट होता है, एट कैसे बनता है आपका वन ट्रिपल जीरो, ठीक है, तो इसमें कितने वन बिट है, वन।
ठीक है, तो जितने वन होंगे उतना आपको प्रिंट करना है। जैसे ग्यारह है, ग्यारह कैसे बनता है, वन जीरो वन वन, कितने नंबर ऑफ वन बिट है, तीन। इस तरीके से गेम खेलनी है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं कि क्या चीज़ें हमें दी हुई है। तो यहाँ पे हमें ये अनसाइंड इंटीजर दिया हुआ है, तो हम पहले एक बार हम प्रिंट करा के देख लेते हैं कि एन है कैसा। रिटर्न अभी ऐसे कुछ भी रिटर्न वाले स्टेटमेंट में ध्यान ना दें, अभी मैं आपको सिखा दूंगा बाद में क्या चीज़ है, अभी नहीं बता रहा हूँ आपको, थोड़ा टाइम बाद। तो एन प्रिंट करके देखा हमने, अगर आपका ये इनपुट है तो आपका एन ये है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपकी बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है इलेवन की। तो आपके एन को जो आप यूज़ करोगे, एक्सेस करोगे, तो उसमें इलेवन ही आ रहा है। हमें बताना है कि इलेवन के अंदर कितनी सेट बिट्स है। सेट बिट्स बोलो, वन बिट्स बोलो, एक ही बात है। इलेवन जो है इसकी बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऐसे कुछ है वन जीरो वन वन, इसका आंसर तीन आना चाहिए, ठीक है। पहला सोल्यूशन यार बाइनरी में कन्वर्ट कर लो और फिर गिन लो। दूसरा सोल्यूशन क्या हो सकता है कि यार ऐसा करते हैं, लास्ट बिट देख लेते हैं और जैसे लास्ट बिट चेक हो जाएगी उसके बाद क्या करेंगे, हर किसी को राइट शिफ्ट मार देंगे एक बार। जब राइट शिफ्ट मारेंगे ये वन जीरो वन बन जाएगा, फिर लास्ट बिट उठा लेंगे, फिर राइट शिफ्ट मारेंगे ये वन जीरो बन जाएगा, लास्ट बिट उठा लेंगे, चेक करेंगे, फिर राइट शिफ्ट मारेंगे वन बन जाएगा। तो ऐसे कितनी बार राइट शिफ्ट मारना पड़ेगा, थर्टी टू बिट का नंबर होता है, थर्टी टू बिट बार, थर्टी टू बार राइट शिफ्ट मारना पड़ेगा। थर्टी टू बार राइट शिफ्ट मारेंगे, हर बिट को उठा के चेक करेंगे और देखेंगे <laughs> वन है या नहीं है, ठीक है। कैसे चेक करेंगे दिखाते हैं आपको अभी। हमने बोला थर्टी टू बार, या फिर हम कह सकते हैं कि जब पूरा नंबर ज़ीरो हो जाए तब, है ना। जैसे बहुत सारे यहाँ पे वो है, मान लो सिर्फ एक बार ही वन था, तो हमने लास्ट उठाया, राइट शिफ्ट मारा तो पूरा ज़ीरो बन गया। अब क्या ही चेक करूँ, तो जब तक आपका नंबर ज़ीरो नहीं बन जाता तब तक हम चेक कर लेते हैं, ये ज़्यादा आसान लग रहा है। ना while n not equal to zero, हमने क्या बोला कि भाई लास्ट बिट चेक करो, चेकिंग चेकिंग लास्ट बिट। हमने एक आंसर बना रखा है शुरू में, int count is equal to zero, तो कि काउंट कर रहा है कितने बिट है। आपने लास्ट बिट चेक की, लास्ट बिट कैसे करोगे, इफ एन एंड वन, अगर आपकी लास्ट बिट वन होती और आप वन के साथ एंड करोगे तो आपका आंसर वन आएगा, जो कि ट्रू होता है, इसलिए हमने इसको वन से एंड कर दिया। तो एन एंड वन करने से आपको पता लग जाएगा कि ज़ीरो है वन है। अगर ट्रू आ गया तो वन है, फॉल्स आ गया तो ज़ीरो थी। तो अगर इफ एन एंड वन आप करते हैं और ये ट्रू होता है तो आपको काउंट को बढ़ा देना है, बढ़ा दिया। एन को यहाँ पे क्या करना है, राइट शिफ्ट मारना है एक बार। ये सब हम सीख चुके हैं। अब हमने क्या किया है, हमें बस रिटर्न कर देना अपना आंसर। रिटर्न क्या होता है आपको समझाऊंगा, अभी नहीं। हम चला के देखा, सही चल रहा है। हम किसी और पे चला सकते हैं। हमने मान लो ये वाले पे चलाने का ट्राई किया, ये कॉपी किया, यहाँ रन कर दिया। तब तक मैं ये कॉपी कर लेता हूँ, ये भी सही चल रहा है। ये कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, रन कर दिया, ये भी सही चल रहा है। तो हमारा कोड बिल्कुल अच्छा चल रहा है। हमने किया क्या है, हमने बस लास्ट बिट चेक कर लिया। अगर लास्ट बिट वन है तो भाई साहब बढ़ा दो और उसके बाद उसको राइट शिफ्ट मार दो। समझ गए? दोबारा समझाता हूँ एक बार। हमारा मान लो जो नंबर है वो इस तरीके का है, वन वन जीरो का। हमने लास्ट बिट उठाई जो कि जीरो है, कुछ भी नहीं करा। अब एक शिफ्ट मार दिया। शिफ्ट जब हमने मारा तो क्या बन गया, जीरो। ये तो हट जाएगा क्योंकि हमने शिफ्ट ऐसे मारा है, एक एक आगे, तो बन गया वन वन। हमने लास्ट बिट उठाई, वन थी, काउंट जो था हमारा वो बढ़ गया, एक हो गया वो। फिर हमने शिफ्ट मार दिया दोबारा, अब हमारा जो नंबर है वन बन गया। अब मैंने फिर उठाया, ये फिर वन है, काउंट फिर से प्लस प्लस हो गया, मैंने फिर शिफ्ट मारी, जीरो जीरो जीरो, अब पूरा नंबर जीरो हो गया। जीरो के बाद तो ख़त्म ही होगी गेम, है ना। वही हमने यहाँ पे किया। सबमिट करते हैं, एक्सेप्टेड। हाँ, run time zero M S faster than hundred percent of C plus plus solution. आप फिर दोबारा जीत गए। जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हैं, आपका कोड रन टाइम वाइज उन सबसे तेज़ है। एक और उपलब्धि आपके लिए, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, इसको भी आप हर जगह बता सकते हैं कि यार ये मैंने किया, मज़ा आ गया। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। तो अब तक हमने बहुत सारी चीज़ें सीख ली इस वीडियो के अंदर। ऑपरेटर सीख ली हमने, For Loop देख लिया, प्रेसिडेंस के बारे में बात कर ली, Variable Scoping के बारे में बात कर ली, हमने For Loop के फ्लो को देख लिया, ऑपरेटर के अंदर हमने शिफ्ट वगैरह करना देख लिया, हमने Bitwise Operators देख लिए। ठीक है, बहुत कुछ सीखने को मिल गया। हमने दो क्वेश्चंस भी करके देख लिया आप, ठीक है, जहाँ पे हमें, ठीक है, हंड्रेड परसेंट लोगों को बीट कर दिया अपने सोल्यूशन के रन टाइम एफिशिएंसी से। ठीक है, ये चीज़ें मैं समझ में आ गई। भैया हम तो बहुत सारे क्वेश्चन करने की कह रहे थे इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो की लेंथ बहुत बड़ी होने के कारण वो क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ठीक है, अगर आपका मन है कि नहीं यार मेरे को तो अभी करनी है, अभी फ्लो बना पड़ा है, तो वो क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिस्ट डाउन कर देता हूँ, आप कंप्लीट कर लीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले हम लिंक्डइन का, लिंक्डइन कह रहा हूँ, लीट कोड का ये वाला क्वेश्चन करेंगे, रिवर्स इंटीजर। आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मुझे वो लिखने की नीड भी नहीं है पर लिख देता हूँ। ठीक है, उसके बाद complement, complement of base ten integer, complement of base ten integer, फिर नंबर कॉम्प्लीमेंट, फिर आपको एक और क्वेश्चन करना है जहाँ पे आप बाइनरी से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, कि जैसे आपको मान लो वन जीरो वन जीरो देखा हो तो उसका आंसर टेन आ जाए, या जीरो जीरो वन जीरो दे रखा हो उसका आंसर टू आ जाए, या जीरो वन जीरो वन दे रखा हो तो उसका आंसर फाइव आ जाए। और इसका उल्टा भी करना है आपको, एक कोड करना है जहाँ पे आप डेसिमल से बाइनरी कन्वर्ट करेंगे। जैसे आपको मान लो इलेवन दे रखा हो तो आप वन जीरो वन वन निकाल दें, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ एक्स करेंगे, यहाँ पे एक्स इज एन इंटीजर, ठीक है। और जो आप स्क्वायर रूट निकालेंगे उसमें डेसिमल के आगे वाला प्लाट निकालने की नीड नहीं है, आपको सिर्फ अपना इंटीजर निकाल देना है, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको बोलूँ कि रूट टू निकालो तो आप वन पॉइंट फोर वन फोर ऐसा निकालने की नीड नहीं है, या फिर जो भी आपका सिर्फ आप इंटीजर पार्ट दे दें कि वन बोल दें, बस बहुत है, डन है। इतना पार्ट करना है आपको, इतना कर लिया आपने। एक क्वेश्चन और कर लो जिसमें आप पावर निकाल के दे दो मुझे, power of a comma b, ये वाला क्वेश्चन। तो ये वैसे तो मैं कराऊंगा अगली वीडियो में जो अगला ट्यूटोरियल आएगा, बट अगर आप चाहते हैं बिफोर हैंड करना तो आप ये सारे क्वेश्चन पहले से कर सकते हैं, है ना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कॉन्सेप्ट मैंने बहुत सारे डिस्कस कर लिए, अगर आपको मजा आया तो आप बता सकते हैं कि भैया मजा आ गया। इसमें तो बहुत सारे एमसीक्यू वाले क्वेश्चन भी थे, उन सब के आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दिख जाने चाहिए, तभी मुझे पता लगेगा आप कितने इंटरेस्टेड हैं कोर्स के अंदर। तो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो मिलेंगे आपसे क्वेश्चन सॉल्व करते हुए। लेंथ बहुत बड़ी हो रही है आजकल वीडियोज़ की, इसका कुछ सोचना पड़ेगा यार, है ना। <coughs> बुढ़ापा बहुत आ चुका है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।